अस्सलाम वालेकुम students, welcome to world of education. और आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है वो बात करेंगे pak301 के GDB की। मैं आपको बता दूं इसकी जो ओपनिंग डेट है वो 26 जनवरी है और इसकी जो लास्ट डेट होगी डैट इज़ द 27 जनवरी। तो मेक श्योर students कि आप ज़रा इस चीज़ को अच्छे से देख लीजिए कि लास्ट डेट से पहले पहले आपने इसको ज़रूर सबमिट करवाना है। इसकी जो वेटेज है वो 3% है, ठीक है। यहाँ से आप इसके तमाम चीज़ों को आप पढ़ सकते हैं। इसकी वेटेज जो है बेसिकली 3% है, तो मेक श्योर आपने ज़रूर इसको उससे पहले पहले सबमिट करवा देना है। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपका थोड़ा सा कंसेप्चुअल है और क्वेश्चन में आपको ये बताया जा रहा है, यानी कि थोड़ी सी एक फेडरल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है तो हमेशा से आपको कुछ ना कुछ कंसेप्ट ही देती है। यहाँ पे देखें फ्रीडम ऑफ प्रेस, यानी कि जो मीडिया की फ्रीडम है, मीडिया की जो आज़ादी है, क्या वो इल्यूजन है या वो रियलिटी है? यानी कि जो, अ, मीडिया की आज़ादी है क्या वो एक ख्वाब है या क्या वो, अ, एक रियलिटी है पाकिस्तान के अंदर? आपने वो बताने हैं कि इसके बारे में आप क्या कहते हैं और कौन से चैलेंजेस है जो कि मीडिया इस टाइम पे, यानी जर्नलिस्ट जो है, यानी कि जो सहाफ़ी हैं वो इस टाइम पे फेस कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो देखिए एक जनरल सोल्यूशन है, ये मैंने सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए लिखा है। बेसिक सोल्यूशन इसका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। जनरल सोल्यूशन सिर्फ आप लोगों को मैंने यहाँ पे एक बैकग्राउंड बताने के लिए लिखा है, आपने यहाँ से लिखना है लेकिन ये सारा नहीं लिखना आपने। और ये बात भी याद रहे कि आपने सिर्फ 100 वर्ड लिखने हैं। देखें इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, कम से कम आप ये कह सकते हैं कि सिर्फ 100 या 120 वर्ड्स हैं। अगर इससे ज़्यादा हुआ तो आपके नंबर काट लिए जाएंगे। मैंने चूँकि आप तमाम तर लोगों के साथ लिखा है तो मेरे यहाँ पे वर्ड्स बहुत ज़्यादा हैं, मैंने बहुत लंबा सोल्यूशन लिखा है क्योंकि मैंने ये 3 डिफरेंट सोल्यूशन लिखे हुए हैं। आप किसी तरह से भी इस सोल्यूशन को अडॉप्ट कर सकते हैं। चलते हैं जनरल सोल्यूशन की तरफ। देखिए जनाब, पाकिस्तान के अंदर जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है ना, ये लीगली प्रोटेक्टेड है, यानी कि पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ियों को और मीडिया को मुकम्मल आज़ादी है कि आप जिस मर्ज़ी के ख़िलाफ़ या जिसके, अ, चाहें या जो है वो आप, अ, एविडेंस के बेस पे, सबूत के बेस पे आप जो है वो क्या कर सकते हैं, आप लोगों को दिखा सकते हैं। यानी कि आप जिस तरह बहुत बड़े सियासतदान होते हैं, अ, पॉलिटिशियंस होते हैं, आप उनकी, अ, जो ख़िलाफ़ न्यूज़ है, अगर वो कोई गलत काम में मुलव्विस हैं, तो अगर आपके पास एविडेंस है तो आप लोगों को दिखा सकते हैं, आप उनको जाके कैच आउट कर सकते हैं, आप किसी के खिलाफ भी बात कर सकते हैं अगर आपके पास एविडेंस है तो। तो ये बेसिकली पाकिस्तान के लॉ के मुताबिक इनको टोटली तौर पर छूट है, ये फ्रीडम है, आज़ाद हैं, ठीक है। तो ये आपके पास जो है मैंने एक जनरल सोल्यूशन लिखा है कि यहाँ तक आपका एक सोल्यूशन का आंसर होगा कि freedom of press is illusion और रियलिटी। तो पाकिस्तान में जो प्रेस है, यानी कि जो मीडिया है, उसको आज़ादी है कि वो काम कर सकती है, लेकिन अब जो करंटली हालात हैं उसके मुताबिक अगर हम बात करें तो ये तो आपका बैक-, बैकग्राउंड हो गया ना। अब दूसरा देखिए मैंने यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि जी ये जो इंफॉर्मेशन ऑर्डिनेंस है ना 2002 में हुआ था और ये कोड था कंडक्ट रूल 2010 में प्रॉपरली इसके ऊपर जो है वो अमल दरामद स्टार्ट हो गया था। अब यहाँ से देखें जी, ये आपके पास बेसिक सोल्यूशन है। यहाँ तक आपने सिर्फ एक या दो लाइन्स ही लिखनी है, जिसमें मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि according to the law of Pakistan, Pakistan में के लॉ के मुताबिक जो फ्रीडम है प्रेस की वो है, लेकिन अब according to the currently situation, currently situation के मुताबिक, अब के हालात के मुताबिक, समटाइम्स अक्सर औकात people and media do not work honestly as well as openly due to politics leaders. देखें बहुत सारे ऐसे, अ, मीडिया के लोग होते हैं जो बिक जाते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपना काम ईमानदारी से नहीं कर रहे होते हैं। तो आज के ज़माने में इस सिचुएशन के, अ, इस सिचुएशन में, अ, सम पीपल, कुछ लोग जो है मीडिया के ऑनेस्टली काम नहीं कर रहे हैं और ओपनली काम नहीं कर सकते हैं। ओपनली क्यों नहीं कर सकते? पॉलिटिक लीडर्स की वजह से। जितना भी पिछले एक सहाफ़ी के साथ जो मामला हुआ उसे कत्ल कर दिया गया बेदर्दी के साथ, तो ये बेसिकली, अ, जो है वो आपस में इनकी दुश्मनियाँ हो जाती हैं जब आप किसी के खिलाफ बोलना शुरू करते हैं। तो इसको इस सिनेरियो के मुताबिक वी कैन से, हम ये कह सकते हैं कि फ्रीडम ऑफ प्रेस के, अ, प्र-, प्रेस की फ्रीडम तो पाकिस्तान में एक मतलब कुछ लोग हैं जो फिर भी अपनी ज़िंदगी का, ज़िंदगी को ख़तरे में डाल के ये काम करते हैं। तो पाकिस्तान में फ्रीडम को जो है वो एक प्रेस को फ्रीडम तो है, लेकिन रियलिटी भी है, लेकिन ये अलूजन भी है, यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये ख्वाब भी है लेकिन कुछ हद तक ये रियलिटी भी है, ठीक है। यानी कि आप लोगों के ख़िलाफ़ बातचीत कर सकते हैं, लेकिन जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं ना, आप उनके ख़िलाफ़ बातचीत नहीं कर सकते। जो छोटे तबका है, यानी कि जो छोटा तबका जो आप उस-, उनके अगेंस्ट बात कर सकते हैं, उनका असल चेहरा आप, आप लोगों को दिखा सकते हैं। तो ये अल्यूजन भी होगा और रियलिटी भी होगा। अब यहाँ से आपने खुद डिसाइड करना है, मैंने आपको दोनों चीज़ें बता दी हैं। अब आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं कि हमने इसको अल्यूजन लिखना है या रियलिटी लिखना है। मैंने आपको दोनों बता दी हैं। अगर आप दोनों लिखेंगे तो दोनों के कमेंट्स भी मैं आप, आपको आगे जाके बता दूंगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि रियलिटी तो है, लेकिन बहुत सारे चैलेंजेस हैं रियलिटी में कि आपको अपनी जान का खतरा देना पड़ता है। मैं आपको आगे जाके इसमें कमेंट्स भी बताता हूँ, लेकिन मैंने अभी आपको बता दिया। यहाँ से आप कुछ लोग रियलिटी लिख लें, कुछ लोग इसको अल्यूजन लिख रहे हैं, क्योंकि ये ख्वाब भी है, हम बड़े-बड़े लोगों को नहीं पकड़ सकते हैं ईजिली। और रियलिटी इस तरह से है कि हम पकड़ तो लेते हैं, लेकिन फिर हमें आगे, अ, बहुत ज़्यादा, अ, जो है वो नुकसान उठाना पड़ता है। वो फिर जब बाहर आते हैं तो क्या करते हैं, या जब उनका चेहरा असल लोगों के सामने आता है तो फिर वो धमकी देना शुरू कर देते हैं, या मुख्तलिफ आपको तरीके से तंग करना स्टार्ट कर देते हैं अगर आप एक जर्नलिस्ट हैं तो। तो इस तरह से आपने इसको यहाँ पे अपनी, अ, रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपने इसको लिख लेना जो आपको ठीक लगता है, ठीक है। अच्छा आगे देखें, अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आज जी, what sort of challenges and issues journalist in face in Pakistan. Pakistan के अंदर क्या जो जर्नलिस्ट है, जो सहाफ़ी है, वो चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं। तो यहाँ से आपके जनाब चैलेंजेस स्टार्ट हो जाता है। देयर आर मैनी चैलेंजेस, बहुत ज़्यादा ऐसे चैलेंजेस है जो कि जर्नलिस्ट जो है वो, अ, मेक, अ, जर्नलिस्ट फेस करता है। ओ सॉरी, यहाँ पे एफ ए सी ई आएगा, मैंने बाय मिस्टेक फास्ट लिखा हुआ है, ठीक है।
जिस तरह से जॉब सिक्योरिटी, देखें जी जॉब सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा जर्नलिस्ट की जो है वो ख़तरे में होती है। अगर आप एक सहाफ़ी हैं और आप किसी के ख़िलाफ़ न्यूज़ ब्रेक करते हैं, जिस तरह रिपोर्टर्स हैं आप, तो क्या होगा, आप किसी को जाके बताते हैं या किसी के बारे में ब्रेक को जो है वो हेड ऑफिस पहुंचाते हैं कि इस, इस ये न्यूज़ है इसको ब्रेक करें, और वो कोई ज़रा अच्छा खासा बड़ा आदमी है तो वो क्या कर सकता है, आपकी जॉब को आपसे छीन सकता है, ठीक है। तो जॉब सिक्योर नहीं है आपकी। किस तरह से मैंने आपको अभी बताया कि क्योंकि ना कुछ ऐसा मीडिया है पाकिस्तान में as well as overall the world ऐसा मीडिया जो कि थोड़ा सा बिक जाता है, यानी कि बिकाऊ मीडिया होता है। अब देखिए some political leader threat the journalist, वो थ्रेट करते हैं जर्नलिस्ट को। अच्छा, यहाँ से ना आपकी दो हेडिंग्स निकलती हैं जो मैंने आपको लिख के दिखाई हुई हैं कि कुछ आप इन इनमें से कुछ आप एक ये लिख लें, यानी जॉब सिक्योरिटी की हेडिंग दे दें, और एक ये थ्रेट्स लिख लें, दोनों आपकी ठीक हैं, ठीक है। कुछ पॉलिटिकल लीडर जो है वो लोगों को धमकियां देते हैं कि अगर आपने ब्रेक की न्यूज़ उनके खिलाफ तो क्या होगा, आपकी जॉब आपसे स्नैच कर लेंगे, और आपको डिफरेंट थ्रेट्स देते हैं कि हम आपको मार देंगे, या आपको डिफरेंट धमकियां दी जाती हैं कि हम जो है वो आपके घर वालों के साथ अच्छा नहीं करेंगे, फलां फलां जो भी होता है। तो ये आपकी जॉब सिक्योर नहीं है, इसमें ख़तरा बहुत ज़्यादा है, यानी कि there is a very danger in journalist if you are break someone. अगर आप आ, किसी भी न्यूज़ को ब्रेक करते हैं किसी के खिलाफ तो फिर वो आपकी जॉब सिक्योरिटी आपको नहीं दी जाती है। थ्रेट देखिए वही, अब ये ना मैंने ये टोटली यहाँ पे एक्सप्लेनेशन लिखी है, सिर्फ हेडिंग चेंज की है, तो आपने कुछ लोगों ने जॉब सिक्योरिटी देनी है, कुछ लोगों ने थ्रेट देनी है। चूँकि ये एक जनरल सोल्यूशन है, काफ़ी सारे लोगों के लिए सोल्यूशन है, तो इसलिए मैंने आपको यहाँ पे डिफरेंट हेडिंग्स के साथ और डिफरेंट एक्सप्लेनेशन के साथ आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। अच्छा आगे देखें, मेजर चैलेंजेस जो है वो आप मेंटेन करते हैं जनाब क्रेडिबिलिटी को as trusted news source and fighting fake news. देखें बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल लीडर हैं, ये बहुत सारे ऐसे जो है वो बड़े बड़े लोग हैं, इनफैक्ट आप ये कह सकते हैं बहुत सारे ऐसे बदमाश लोग हैं जो क्या करते हैं जी, आपको कहते हैं जी आप उनकी रेपुटेशन अच्छी बनाने के लिए मीडिया पे न्यूज़ को ब्रेक करें, बेशक वो गलत ही न्यूज़ है ना, या अक्सर औकात गवर्नमेंट के ऐसे अदारे हैं या गवर्नमेंट के कुछ ना कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपको कहते हैं जी आप हमारी अच्छी रेपुटेशन करने के लिए जो है वो इस न्यूज़ को ब्रेक करें, हालांकि उसमें रियलिटी कोई भी नहीं होती है, लेकिन वहाँ पर मीडिया को फिर भी ब्रेक करनी पड़ती है। क्यों करनी पड़ती है? क्योंकि वहाँ पे अगर वो नहीं ब्रेक करेंगे तो अगर प्राइवेट अदारा है या प्राइवेट चैनल है तो वहाँ पे उनको बंद कर देंगे। जिस तरह से अभी मुख्तलिफ चैलेंजेस ये मुख्तलिफ चैनल्स के साथ हुआ है, ए आर वाई न्यूज़ आप चेकआउट कर लें तो ये मे बी समटाइम पीछे जो है वो कुछ देर के लिए बंद हो गया था, इनका कोई गवर्नमेंट के साथ जो है वो कोई इनके मामला या कोई इनकी सिचुएशन इस तरह से थी, उन्होंने इनके चैनल को बंद कर दिया था। तो सिर्फ कहने का मकसद है कि मेजर चैलेंजेस आपको ये होते हैं कि अगर आप न्यूज़, अगर आप कहते हैं ना हमने ये फेक न्यूज़ नहीं ब्रेक करनी है, तब आपको नुकसान भी होता है या आपको मज़ीद फर्दर आपको आपके बिजनेस में नुकसान दे सकते हैं, आपको एड्स देना बंद करवा सकते हैं। एज वेल एज अगर आप फाइट करेंगे फेक न्यूज़ के खिलाफ, क्योंकि आपको फाइट करनी पड़ती है कि हम ये नहीं करेंगे, तो ये एक बड़ा चैलेंज है लोगों के लिए जो जर्नलिस्ट हैं या जो मीडिया के लोग हैं कि हमने अब किस तरह इस सिचुएशन से निकलना है। उसके आगे जो फ्लड ऑफ ओपिनियन है and false information on the internet. देखें जी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, वही इसमें भी ये भी ये जो प्रीवियस हमारा है ना पॉइंट उसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। आपने सिर्फ दो तीन पॉइंट लिखने हैं, इससे ज़्यादा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इसमें भी ये है कि हमारे पास ओपिनियन होते नहीं, हम अपनी राय का इजहार तो करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि फॉल्स इन्फॉर्मेशन को, गलत जो है वो जानकारी को लोगों तक पहुंचा रहे होते हैं, इंटरनेट के ऊपर भी as well as TV channels के ऊपर भी, ठीक है। फिर उसके बाद जनाब न्यूज़ को ब्रेक करना, इकोनॉमी प्रॉब्लम, यानी ये एक बड़ा मेजर इशू है। फिर उसके बाद ट्रेडिशनल मीडिया कंपनीज हैं जो कि फास्टर न्यू टेक्नोलॉजी, ये भी एक इशू है कि आप जो है फास्टर टेक्नोलॉजी को अगर अडॉप्ट नहीं करते हैं तो क्या होगा, आप ज़रा बाकी लोगों से पीछे रह जाएंगे, आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी, आपको मुकम्मल जानकारी नहीं मिलेगी और आप एक हाफ न्यूज़ को ब्रेक नहीं कर सकते हैं। तो एक न्यू टेक्नोलॉजी भी बेसिकली एक मेजर इशू है, मेजर चैलेंज है पाकिस्तान के लिए और ओवरऑल जो मीडिया के लोग हैं, जो जर्नलिस्ट हैं उनके लिए। और मीडिया जो ओनर्स हैं है focus too much on profit. देखें जी, मीडिया का जो ऑनर होता है ना, यानी कि जो भी चैनल का ऑनर है वो अपने प्रॉफिट के ऊपर जो है वो करता है, बेशक उसे गलत इन्फॉर्मेशन देनी पड़े वो देगा लोगों को, लेकिन उसका प्रॉफिट सबसे ज़्यादा उसको चाहिए। तो यहाँ पे भी एक बड़ा मेजर ड्रॉबैक है, एक बड़ा मेजर चैलेंज है हमारे लिए, अ, हमारे लिए से मुराद के वो लोग जो जर्नलिस्ट हैं उनके लिए कि अगर वो नहीं भी चाहते, वो चाहते हैं हम ये खबर ना भी ब्रेक करें तो उनको फिर भी अपनी जॉब को सिक्योर करने के लिए जो है वो ब्रेक करनी पड़ती है। और एज वेल एज पूरी लोगों का, पूरे लो-, पूरी आवाम का या पूरे पाकिस्तान के लोगों का इससे नुकसान होता है कि आप गलत इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड कर रहे हैं। तो ये वो चैलेंजेस, चैलेंजेस है जो कि पाकिस्तान इस टाइम पे फेस कर रहा है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अपने हालात इस तरह से हैं कि जिस तरह, अ, जो है वो एक हम बिल्कुल, अ, ज़ीरो कौम है या बिल्कुल एक जाहिल कौम हम जो है वो इस टाइम कंसिडर किए जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब हमारे हालात इस तरह के होंगे तो डेफिनेटली हम जो है वो, अ, अपनी मज़ीद डेवलपमेंट नहीं कर सकते हैं। इकोनॉमी के हालात आप तमाम तर लोगों को पता है। तो ये वो मेजर ड्रॉबैक्स हैं जो कि पाकिस्तान इस टाइम से अनफॉर्चुनेटली फे-, जो है वो फेस कर रहा है। और अल्लाह ताला से दुआ हूँ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। और इसी के साथ साथ आपका ये सोल्यूशन है, मैं आपको फिर बता रहा हूँ, ये दो या तीन सोल्यूशन मैंने आपके लिए राइट किए हुए हैं। आप लोगों ने इसमें से तीन या चार पॉइंट्स को अडॉप्ट करना है और एज इट इज़ सोल्यूशन को ना लिखिएगा, वरना आपको नंबर जो है वो ज़ीरो दे दिए जाएंगे। और ये मैंने दो तीन लिखने का मेरा मकसद भी ये था कि आप लोगों को एक मेजर जो है वो आइडियाज़ मिल जाए और आप इस मेजर आइडिया को लेके पाकिस्तान के अंदर जो भी मामला हो रहे हैं आप उसको अपने वर्ड्स के अंदर एक्सप्रेस कर सकें। मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस सोल्यूशन की समझ आ चुकी होगी। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।